दक्षिण Delhi का पॉश इलाका Hauzkhas रविवार की रात को गोलियों की तड़तड़ाहट से दहल उठा। यहां पर रविवार की रात को गैंगवॉर हुई। मौके पर 8 से ज्यादा गोलियां चली थी। तो क्या है पूरी खबर, देखिए हमारी इस रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं Divyanshu Mishra और आप देख रहे हैं media darbar. Delhi के Hauzkhas से देर रात 3 बजे जमानत पर बाहर आए हत्या के आरोपी की गोली मारकर हत्या कर दी गई। युवक को 5 से ज्यादा गोली मारी गई। पुलिस को गैंगवार की आशंका है। Hauzkhas पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है। पुलिस को मौके पर करीब 8 गोली के खोल मिले हैं। मृतक युवक शिवम पांडे के शव का पोस्टमार्टम कर परिजनों को सौंप दिया गया है। पुलिस ने घटनास्थल व आसपास लगे सीसीटीवी कैमरों के फुटेज खंगाली है। पुलिस को सीसीटीवी कैमरों के फुटेज में सुराग हाथ लगे हैं। दक्षिण जिला डीसीपी बेनेटा मैरी जैकर ने बताया कि शिवम पांडे उर्फ बाबू अपने परिवार के साथ गौतम नगर Hauzkhas में रहता था। परिवार में माता पिता के अलावा छोटी बहन है। परिवार के इलाके में कई मकान हैं और उनका किराया आता है। आपको बता दें कि शिवम पांडे ने वर्ष 2016 में किरण नाम के युवक की हत्या कर दी थी, जिसके बाद उसे गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया था। शिवम को वर्ष 2021 में कोरोना महामारी के कारण जमानत मिली थी, तभी से वह जमानत पर बाहर चल रहा था। पुलिस अधिकारियों के अनुसार शिवम अपने 4-5 दोस्तों के साथ रात 3 बजे घर से बाहर खड़ा हुआ था। तभी 3 युवक वहां पहुंचे और शिवम पर अंधाधुंध गोलियां बरसाना शुरू कर दिए। बदमाशों ने 8 से ज्यादा गोलियां चलाई और बदमाश मौके से फरार हो गए। शिवम को उसके दोस्त एम्स ले गए, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। बताया जा रहा है कि शिवम को 5 से ज्यादा गोलियां लगी हैं। Hauzkhas थाना पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज कर फरार बदमाशों की तलाश शुरू कर दी है। आपको बता दें, पुलिस घटनास्थल व आसपास लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाल रही है और हमलावरों की तलाश शुरू कर दी गई है। डीसीपी बेनेटा मैरी जैकर ने कहा, शुरुआती जांच में लग रहा है कि आपसी रंजिश के चलते हत्या के इस वारदात को अंजाम दिया गया है। इसके अलावा पुलिस सभी कारणों को मद्देनजर रखते हुए मामले की जांच कर रही है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में बस इतना ही। अन्य सभी बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए media darbar. धन्यवाद।